प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी नैनों की जोती अंधेरा मिटाती प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी नैनों की जोती अंधेरा मिटाती प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी नैनों की जोती अंधेरा मिटाती प्रभु तेरी वाणी प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी नैनों की जोती अंधेरा मिटाती पहला पात नभी इसायस का ग्रंथ अध्याय 48 वचन संख्याएं 17 स 19 तक यदि तुमने मेरी आज्याओं का पालन किया होता प्रभु इस्रायल का परम पावन इश्वर तुम्हारा उद्धारक यह कहता है मैं प्रभु तुम्हारा इश्वर हूँ मैं तुम्हें कल्यान की बाते बतलाता हूँ और मार्ग में तुम्हारा पत्प्रदर्शन करता हूँ यदि तुमने मेरी आज्याओं का पालन किया होता तो तुम्हारी सुक शांती नदी की तरह उमरती रहती और तुम्हारी धार्मिक्ता समुद्र की लहरों की तरह। तुम्हारे वन्षज बालू की तरह हो गए होते। तुम्हारी संतती उसके कणों की तरह असंक्य हो जाती। उसका नाम कभी नहीं मिटता और मैं उसे कभी अपनी द्रस्ती से दूर नहीं करता। यह प्रबु की वानी है संत्मत्ति के अनुसार पवित्र सु समाचार अध्याए 11 वाके 16 से 19 तक येसु ने कहा मैं इस पीड़ी की तुलना किस से करूँ वे बजार में बैठे हुए छोकरों के सद्रिश हैं जो अपने साथियों को पुकार कर कहते हैं हमने तुम्हारे लिए बांसुरी बजाई और तुम नहीं नाचे हमने विलाब किया और तुमने च्छाती नहीं पीटी क्योंकि योहन बबतिस्ता आया जो ना खाता और ना पीता है और वे कहते हैं उससे अब्दूत लगा है मानो पुत्र आया जो खाता पीता है और वे कहते हैं देखो ये आदमी पेटू और पेकड है नाकेदारों और पापियों का मित्र है किन्तो इश्वर की प्रग्या परिनामों द्वारा सही प्रमानित हुई है ये प्रभु का दिव्य सु समाचार है क्रिष्ट प्रभु की जय है मेरे प्रिये भाई और बेनों आज का पहला पाठ इस स्यास नभी के ग्रंद की अधियाए अड़तालीस से लिया गया था पवित्र वचना में सिखाता है कि जहां कहीं भी इश्वर की आग्याओं का पालन होता है वहां इश्वर का आशिरवाद बरसता है इश्वर ने इब्राहिम को आशिरवाद दिया अमुत्पती ग्रंद की अधियाए बाईस में पढ़ेंगे इश्वर ने इब्राहिम से कहा अपने एक मात्र पुत्रे सहाक जिसको तुम बहुत प्यार करते हो मोरिय प्रदेश ले आओ और जो पहाडी में दिखाओंगो उस पर उसकी बली चाहाओ इब्राहिम तयार हो जाता है अपने बेटे की बली चाहने के लिए तयार होता है अपने जेब से छूरा उठाता है आवाज आती है इब्राहिम तुमने वो करके दिखाया तुमने अपने एकलावते पुत्र को भी मुझे देने से इंकार नहीं किया मेरी आग्या का पालन किया इसलिए मैं शपत खाकर कहता हूँ मैं तुम पर आशिरवार बसाता रहूंगा पूरी बैबल में हम पढ़ते हैं जहां कैम भी प्रभू के आदेशों का पालन होता है वहां पर प्रभू की आशिश बरस्ती है ठीक है इसके विपरीत पवित्र बैबल में हम ये भी पढ़ते हैं कि जहां पर प्रभू के आदेशों का उलंगन होता है वहाँ पर भी पत्तियां, पीडाएं, दुख आ जाते हैं उत्पति ग्रंद के अधियाए तीन में से आदम और हेवा के पाप के बारे में सुनिए उसके बाद उनके जीवन में क्या होता है योना नभी के ग्रंद में देखिए योना नभी ने प्रभु के आग्या का उनलंगन किया उनके जीवन में क्या हुआ सामुल के ग्रंद के पहले ग्रंद के अधियाए पंदर को पढ़िये राजा साउल ने प्रभु के आग्या का उनलंगन किया उसके जीवन में क्या हुआ तो आग्याओं का उलंगन पिपत्ती दुख पीडायन लाता है मत्ति के सुस्वाचार की अध्याए साथ वाक्य केज में प्रभियसु कहते हैं वे सब के सब जो प्रभू प्रभू कहते हैं ये स्वर्गी के राज में प्रभिश नहीं करेंगे लेकिन केबल भे ही जो मेरे स्वर्गीकपिता की इच्छापूरी करते हैं मत्ति के सुस्वाचार की ध्याये 5 वाक्य unbedingt प्रभियसु कहते हैं जो मेरे इन चो अग्याओं में से चोटी सी चोटी आग्याओं में से किसी का भी पालन करता है उसका पालन करने को सिखाता है वो सोर्ग राज में बड़ा माना जाएगा इसी दिश्चा में आज का पहला पाथ है प्रभु कहते हैं प्रभु इस्रायल का परंपावन इश्वर उधारक ये कहता है मैं प्रभु तुम्हारा इश्वर मैं तुम्हें कल्यान की बातें बतलाता हूँ और मार्ग में तुम्हारा पत्ध दर्शन करता हूँ यदि तुमने मेरी आग्याओं का पालन किया होता तो तुम्हारी सुख शांती नदी की तरह उमरती रहती और तुम्हारी धारमिक्ता समुद्र की लहरों की तरह प्रभू इसराइलियों से कहते हैं यजि तुमने मेरी आग्याओं का पालन किया होता तो तुम्हारी सुख शादी नदी की तरह उमरती रहती और तुम्हारी धार मिकता समुद्र की लहरों की तरह तुम्हारे वन्शज बालू की तरह हो गये होते तुम्हारी संतती उसके कड़ों की तरह असंख हो जाती उसका नाम कभी नहीं मिटता और मैं उसे कभी अपनी दिश्टी से दूर नहीं करता लेकिन तुमने मेरी आग्याओं का पालन नहीं किया हमें सुक्ति ग्रंद की अध्यायतीन में पढ़ने को मिलता है सुक्ति ग्रंद उसकी अध्यायतीन में वाकी एक और दो में वचर में लिका हुआ है प्रभू कहते हैं पुत्र मेरी शिक्षा को मत भुलाओ मेरी शिक्षा को मत भुलाओ मेरी आग्याओं को अपने हिर्दे में संजोय रखो क्योंकि वे तुम्हें लंबी आयू और बड़ी शान्ती पदान करेगी प्रभू की आग्याओं का पालन हमें लंबी आयू और बड़ी शान्ती पदान करता है राजाओं की दूसरे ग्रंदे की अधियाए अठारा में हमें राजा है जकिया के बारे में पढ़ने को मिलता है वाकी छे और साथ में वा प्रबूस से स्यूट रहा और कभी उसे विमुक नहीं हो गया वा मुसा को दी हुई प्रबू की आग्याओं का पालन करता था प्रबूस के साथ रहा वा अपने सब कामों में सफल हुआ राजा है जकिया प्रबू की आग्याओं का पालन करता था इसलिए प्रबूस के साथ रहा और सब कामों में सफल हुआ आज के पहले पाठ के दौरा प्रबू हमें एक बहुत सर्शक्त संदेश देते हैं प्रभु की आग्याएं हमारे कल्यान के लिए हैं प्रभु की आग्याएं हमारे कल्यान के लिए हैं यरमियसन भी अध्याई 29 वाके 11 में प्रभु गयते हैं तुम्हारे लिए निर्धारित योजनाएं मैं जामता हूं तुम्हारे हित की योजनाएं तुम्हारे लिए आश्चा मैं भविश्य की योजनाएं हमें इस दृष्टिकों से प्रभु के आदेशों प्रभु की आग्याओं को देखने की अवर्शकता है जिस तरह एक प्रेमी पिता अपने बच्चों के लिए सूचता है उसी तरह ईश्वर हमारे लिए सूचता है और ईश्वर हमें सही मार्ग दिखाता है हमें सफल और सुखमे मार्ग दिखाता है इश्वर ने हमारे लिए आग्याएं दिये हैं नियम दिये हैं गाइडन्स दिया है ताकि हम उसका पालन करते हुए हमारी जीवन में सुख शांती का एसास कर सके प्रभू कहते हैं यदि तुमने मेरी आग्याओं का पालन किया होता तो तुम्हारी सुख शांती नदी की तरह उमरती रहती तुम्हें इतने फिक्र करने की जरूरत नहीं होती तुम्हें इतनी चिंता करने की जरूरत नहीं होती लेकिन तुमने मेरी आग्याओं का पालन नहीं किया मेरे प्रिये भाई और बेनों हम विश्वासियों को प्रभू की आग्याओं को हिर्देश से लगाना चाहिए हिर्देंगम करना चाहिए एक-एक बचन पर विश्वास करना चाहिए उसका अक्षरसा पालन करना चाहिए जब हम उसको पालन करेंगे प्रभू की सुरक्षा प्रभू का समरेक्षन हमारों पर बना रहेगा प्रभू हमारे लिए हर परिस्थिती को भलाई में परिवर्तित करेंगे हम पढ़ेंगे रोमियों के पत्र की अध्याय आठ वाक अठाइस में जो प्रभु से प्रेम करते हैं प्रभु उनके लिए सब कुछ भलाई में परिवर्तित करते हैं हम प्रभु की आग्याओं का पालन करना सीखें आज का सुसमाचार मती की सुसमाचार की अध्याय 11 से लिया गया था हम योहन के सुसमाचार की अध्याय तीन उसकी वाकियों नेस में पढ़ते हैं प्रभी उसु कहते हैं दंडाग्या का कारण यह है कि जोती संसार में आई लेकिन लोगों ने जोती की अपेक्षा अंदकार को पसंद गिया क्योंकि उनके कर्म बूरे थे प्रभी येशु के जमाने के यहूदियों की स्थिती कुछ ऐसी थी अवस्था कुछ ऐसी थी उनकी आखें बंद थी, उनके कान बंद थे, उनके हिर्दे बंद थे, मन बंद थे प्रभी एसु ने चारू और घूम घूम कर इश्वर के राजि के रहस्यों को लोगों को सुनाया लेकिन यहूदियों ने विशेश करके फरीसियों और शास्तियों ने उनको सुना ने प्रभी येसु ने चारू और घूम घूम कर इश्वर के सामर्ति को प्रकट किया बड़े बड़े चिन और चमतकार प्रकट किया लेकिन उन्हों ने उसको देखा ने वे अपने को ज़्यादा समझदार समझते थे और येशु को तुछ समझते थे उस समय के यहूदियों की तुलना प्रभी येशु आज एक सुन्दर दिश्टांद की द्वारा करते हैं प्रभु कहते हैं मैं इस पीड़ी की तुलना किसे करूं वे बजार में बैठे वे छोकरों के सद्रिश है जो अपने साथियों को पुकार कर कहते हैं हमने तुम्हारे लिए बांसुरी बजाई और तुम नहीं नाचे हमने विलाब किया और तुमने चाती नहीं पीटी येशु के जमाने के यहूदी भी ऐसा ही थे कोई प्रतिक्रिया नहीं कोई अच्छा जवाब नहीं आगे प्रभु कहते हैं योहन बप्तिस्ता आया जो ना खाता और ना पीता है और वे कहते हैं उसे अब दूत लगा है योहन बप्तिस्ता नरजन प्रदेश में मरुप्रदेश में रहता था मदू खाता था जंगल की चीजें खाता था कठोर और तपस्या पूर्ण में जीवन जीता था और यहूदियों को परिश्ठाताप के लिए आहुआन गिया लेकिन फरिशी और सदूकी और विशेश करके शास्त्रियों ने यहन बप्तिस्था को सुना नहीं उन्होंने कहा कि उसको अब्दूत लगा है आगे प्रभु कहते हैं मानो पुत्र आया येशु आये जो खाता पीता है और वे कहते हैं देखो ये आदमी पेटू और पेकड़ है नाकेदारों और पापियों का मित्र है यहन बप्तिस्था आया उसके बाद येशु आये लेकिन उनके अंदर कोई जवाब नहीं था कोई प्रतिक्रिया नहीं थी वे सोचते थे कि हम जानते हैं नियम जानते हैं इश्वर के बारे में जानते हैं और इसलिए येशु और योहन बप्तिस्ता को कोई अच्छा जवाब देने में भी तत्पर नहीं थे साधारन लोगों ने योहन बप्तिस्ता के वचनों को स्विकार किया और अपनी पापूं गिली प्ष्चताब किया साधारन लोगों ने येश्व में ईश्वर को पैचाना और इश्वर को धन्यवाद दिया इश्वर की स्थूति की और प्रभीयेश्व की वचनों को सुना आंतमी प्रभियाशू कहते हैं किन्तु एश्वर की प्रग्या परिनामूं द्वारा सही प्रमानित हुए फरिशी औशास्ति ये सोचते थे कि हम जानने वाले हम जानते हैं ये कैज जानता ये तो बड़ा ही है हम तो धर्म के ग्याता हैं हम धार्मिक नियमों को जानते हैं, हमारे धर्म की इतियाज को जानते हैं, हम ग्यानी हैं, लेकिन प्रभु कहते हैं, सच्चा ग्यान जीवन की द्वारा प्रमानित होता है। मानो तुम अग्यानी हो। मेरे प्रिये भाई और बेनों, आज की सुसमाचार की द्वारा प्रभी इसू, हम सब का आहुआन करते हैं। ही बाते हैं, एक एक वचन की द्वारा प्रभु हमारे हुदे पर दस्तक देते हैं, खट-कटाते हैं, बोलते हैं मेरे लिए द्वार खोल दो, हम यहूदियों की तरह ना बनें। बलकि हम सुनें, देखें, येशू को पैचानें, अपनी जीवन में येशू के लिए स्थान दें। प्रभु येशू धन्यवाद देते हैं आज के सुन्दर दिन के लिए, जीवन के वरदान के लिए धन्यवाद देते हैं, धन्यवाद देते हैं तेरे पवित्र वचनों के लिए, एक एक वचन की द्वारा तू हमारे हिद्यों पर, अपनी आग्याओं को, अपने नियमों क अंकीत कर रहा है एक एक वचन के द्वारत तू हमारा आहवान करता है एक एक वचन के लिए तू जवाब चाहता है हमारे हिर्दे और मन को जागरत कर हमारी आँखों को और तेज बना ताकि हम देख सकें हम सुन सकें पैचान सकें और तुझे साकारातमक जवाब दे सके ये प्रविय सुन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बेनों को आशिरवाद देना आज का संपूर्ण दिन उनके लिए किर्पा का दिन बने आशिश का दिन बने अमारी प्रार्त्रां को ग्रहन कर आमेन प्रभु तेरे वाड़ी जीवन की रोठी मेनों की जोते अंधेरा मिटाती वाड़ी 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 पवृत्र है शाश्वत है जीवन का मन्ना है झाल झाल झाल